Hey guys, welcome welcome back to my channel. और मैं हूं shivaAngare। तो आज मैं आपको बताऊंगी cotton saree पहनने का बहुत ही आसान तरीका। तो चलिए, मैंने हरे कलर की साड़ी ली है और मैं अपने साइड कॉर्नर, जो पेटीकोट का साइड कॉर्नर होता है, उससे पहनना शुरू करूँगी। तो इस तरीके से मैं कॉर्नर में साड़ी को, और एक बात हमेशा याद रखिएगा कि बिल्कुल ज़मीन पे लगती हुई साड़ी नहीं पहनना चाहिए। बाई चांस अगर हमने स्लीपर उतार दिए तो ना फिर अगर हम कहीं मंदिर में जाएंगे, किसी जगह जाएंगे तो वो उलझेगी, जिसको डर, डर होता है गिरने का। तो आप इस तरीके से साड़ी को पीछे की तरफ से आराम से राउंड करते हुए अच्छे से इन करेंगे। इस तरीके से आपको पूरी साड़ी को इन करना है, अच्छे से करना है। और फिर मैं लूँगी अपने पल्ले को। तो पल्ले को अच्छे से आप देखिए, कॉटन की साड़ी होता है तो उसमें थोड़ा सा याद रखना होता है कि किस तरीके से हमको उसको सही तरीके से मेंटेन करना है। तो इस तरीके से मैं अपने छोटी-छोटी प्लेट्स बनाऊंगी। आराम से बनाइए, साड़ी पहनना आराम से पहनिए, जल्दबाजी में करते तभी साड़ी आपकी ख़राब हो जाती है। इस तरीके से मैंने इसमें प्लेट्स बना ली हैं, हल्के हाथों से मैंने इसमें प्रेस कर दिया है। इस तरीके से प्रेस करते हुए एक एक प्लेट को फिनिशिंग देते हुए अच्छे से आपको कवर करनी है। एक एक प्लेट अच्छे से लेनी है, एक एक प्लेट अच्छे से लिया करें। आप जब हम लोग जल्दबाजी कर देते तो तभी साड़ी पहने, साड़ी पहनना कोई मुश्किल काम नहीं, बहुत आसान काम है। तो इस तरीके से मैंने अपनी पूरी प्लेट्स को बना लिया और हल्के हाथों से इसमें प्रेस सा कर दिया, जिससे वो ना सीधी बने, क्योंकि कॉटन की साड़ी में हल्का हल्का प्रेस हाथ से करते रहेंगे तो बहुत अच्छे से आपकी प्लेट जम जाएगी। तो फिर उसका इधर उधर गिरना या जब पिन करोगी आप तो निकलना बिल्कुल आसान रहता है, मुश्किल नहीं होता है कोई चीज़, आराम से उस साड़ी को आप कैरी कर सकते हैं। इस तरीके से मैंने पतली पतली प्लेट्स बना ली हैं इसकी। और अच्छे से एक बार हमको झटक के देखना है कि साड़ी सही आई है कि नहीं आई है। तो इस तरीके से मैं प्लेट्स को और ठीक करूँगी। एक एक प्लेट्स लेनी है और फिर मैं एक पिन लूँगी। और याद रखिए, ब्लाउज़ के मतलब आप अपने शोल्डर से थोड़ा नीचे पिन लगाइए। अगर आप ज़्यादा नीचे लगा देते हैं तो फिर आगे से जो प्लेट होती है बिखरी रहती है, और अगर आगे ज़्यादा आगे से लगा लेते हैं सामने से, मतलब शोल्डर के ऊपर ही लगा देते हैं जस्ट, तो साड़ी ऊपर से, पीछे से का जो पल्लू है आपका आगे आ जाता है। तो इस बात का हमेशा याद रखिएगा कि शोल्डर से थोड़ा सा नीचे आपको पिन लगाना है। फिर मैं अपनी आगे की प्लेट को थोड़ा सा ठीक करूँगी इस तरीके से। एक एक प्लेट्स को लेके फिनिशिंग देनी है। तो इस तरीके से मैं एक एक प्लेट ले लेके इसको फिनिशिंग दे रही हूँ।
उसके बाद मैं एक एक प्लेट्स को साइड कॉर्नर से नीचे की तरफ़ लेके आऊँगी। थोड़ा सा आपको ये याद रखना है कि थोड़ी सी जगह आपको छोड़ देनी है प्लेट्स में, ताकि मैं आपको बताऊँगी कि आगे क्या उस प्लेट जो मैंने कहा है छोड़ना है थोड़े कपड़े को, वो बताऊँगी मैं आगे क्या। सबसे याद रखिए, सबसे जो पहली प्लेट होती है बनाना, उसको बड़ी रखिएगा और थोड़ा आगे से बनाइएगा ताकि अच्छी सी प्लेट्स आए, और बाकी जो प्लेट्स होती हैं वो आपको छोटी-छोटी बनानी है। अच्छे से एक एक करके आराम से, कोई जल्दबाजी नहीं करनी है, अच्छे से एक एक करके प्लेट्स लेनी है। इस तरीके से आपको छोटी प्लेट्स बनानी है, याद रखिएगा आप, छोटी छोटी प्लेट्स। और ये लंबी, काफ़ी लंबी साड़ी, इसमें प्लेट्स भी काफ़ी आती हैं और काफ़ी अच्छी फिनिशिंग आती है। साड़ी बहुत ब्यूटीफुल है और ये मैंने लोकल मार्केट से ली थी। सो या, और इस तरीके से एक एक प्लेट को हमने कह रही झटकते हुए थोड़ा सा एक मतलब झटकते रहने के बाद फिर आपको एक एक प्लेट्स और लेनी है। इस तरीके से एक एक प्लेट्स को सही से फिनिशिंग देनी है, क्योंकि जब तक आपकी प्लीट्स अच्छे से नहीं आएंगी तो साड़ी नेचुरली आपकी बेकार लगेगी। तो याद रखिएगा कि प्लीट्स पे सबसे ज़्यादा ध्यान दीजिएगा। तो इस तरीके से मैं प्लीट्स लेके, और ये मैंने साइड में जो कपड़ा छोड़ दिया है उसका मैं आगे बताऊंगी कि क्या करना है। तो इस तरीके से मैंने पूरी एक एक साड़ी को हल्के हल्के हाथों से प्रेस करते हुए एक एक साड़ी को अच्छी से फिनिशिंग देनी है। इस तरीके से करने के बाद आप, हाँ, इस तरीके से ही अब मैं इसको इन करूँगी पेटीकोट में। इस तरीके से मैंने इन कर लिया है और हल्के हाथों से प्रेस कर दिया। अब मैं इसमें लगाऊंगी पिन। ये पिन जो होता है, अगर आप यहाँ पे पिन लगा लेते तो ये दिक्कत नहीं होती कि आप चल रहे हो, घूम रहे हो, शादियों में जा रहे हो, डांस कर रहे हो, कुछ भी करो, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आएगी आपको किसी भी तरह की कि साड़ी मेरी निकल जाएगी या कोई भी प्रॉब्लम किसी तरह की नहीं आई। प्लेट्स आपकी वैसी की वैसी प्लेट्स रहेंगी जैसी आपने की हैं। अगर आप पिन नहीं लगाएंगे नीचे प्लेट्स में तो ना ख़राब होने का डर रहता है प्लेट्स का। इसका पहन के आप आराम से सो भी सकते हैं, जब उठेंगे तो प्रॉपर वैसे ही प्लेट्स रहेंगी आपकी। तो इस तरीके से मैं साइड से हाथ डाल, जो मैंने कपड़ा छोड़ा था उसको प्लेट्स के नीचे से वो कपड़े को थोड़ा खींचेंगे। इस तरीके से आपको खींचनी है प्लीट्स, एक एक प्लीट्स लेके खींचनी है इस तरीके से, एक एक प्लीट्स, ताकि जो साइड में आपकी फिनिशिंग थोड़ी थोड़ी चुन्नट आती है वो काफ़ी ब्यूटीफुल आती है, जो देखने में काफ़ी बेहतर लगती है साड़ी।
तो इस तरीके से आपको थोड़ा टाइटली आपको वो करना है, साइड में कपड़ा लेके और थोड़ा सा राउंड करते हुए और इसको इन कर लेना है। और ये छुप जाएगा क्योंकि ऊपर से प्लीट्स आएगी। और देखिए साइड में कितना ब्यूटीफुल आया है। तो इस तरीके से आप कर लेंगे। और नीचे जो प्लेट्स आपकी बिखरी होती हैं मैं उनको ठीक कर रही हूँ। देखिए कभी-कभी ऐसा होता है कि आप अकेले हैं तो आप नहीं पहन पाते हैं साड़ी, तो इस तरीके से घुटने में आप ऊपर की जो प्लेट्स होती हैं वो दबा लीजिए और नीचे से अच्छे से एक एक प्लेट देख के और हल्के हाथों से उसमें प्रेस करते रहिएगा। एक एक अच्छे से प्रेस करते रहिए ताकि वो चलने में बहुत अच्छी दिखें आपको प्लेट्स। इस तरीके से मैंने पूरी प्लेट्स में अच्छे से हाथ से प्रेस कर लिया है। इस तरीके से आपको हल्के हल्के हाथों से प्रेस करना है इस तरीके से। और देखिए इस तरीके से फिर आगे से आपको प्लीट्स लेनी है इस तरीके से। एक एक प्लीट्स को आपको ऊपर का जो है ना अच्छे से आ, करना है प्रेस करते हुए। एक एक प्लीट्स को लेके आप हाथ ऐसे डालते हुए अच्छे से एक एक प्लीट्स को आप सही कर सकते हैं। इससे सही करने से ये होता है कि अगर आप ऊपर पिन नहीं लगाते या कुछ नहीं लगाते और कॉटन की साड़ी अगर एक बार अच्छे से जम जाती है, वो आप पहन लेते हैं अच्छे से, तो इसमें ये प्रॉब्लम ख़त्म हो जाती है कि मुझे फिर से अपनी साड़ी उठने बैठने में कभी सुधारनी पड़ेगी। एक बार अच्छे से आप पहन लें, बहुत अच्छा आएगा इसका लुक। तो इस तरीके से मैंने एक एक प्लीट्स को ठीक कर लिया है। एक एक प्लीट्स को प्रॉपर जब तक आपको लगे कि हाँ ये प्लीट्स सही से नहीं हुई है तब तक आपको प्रॉपर प्लीट्स ठीक करते रहना है इस तरीके से। देखिए कितनी ब्यूटीफुल आई है ये साड़ी, एक एक प्लीट हिल ही नहीं सकती है बिल्कुल भी, क्योंकि कॉटन का कपड़ा ऐसा होता है अगर आप पहन रहे हैं इसको तो आपको बहुत अच्छा फील आएगा। तो इस तरीके से मैंने अपनी पूरी साड़ी पहन ली है कॉटन की, बहुत अच्छा लुक आ रहा है। तो इस तरीके से मैंने अपनी पूरी साड़ी को पहन लिया है और वो बहुत अच्छा tight fiting saree है ये कॉटन की। देखिए मैंने इस तरीके से साड़ी पहनी, काफ़ी ब्यूटीफुल। अगर आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you, thank you so much.